तो पांच राजियों मा चुटनी अने त्यार बाद हवे आजे आवशे परिणाम जीहा काउंड़ाउन पन शरू थाई गवशे सवरे आठ वाग्या थी पांच राजियों नी मत गणत्री नो प्रारम थशे सवथी पहला कराशे पोस्टल बालेटनी गणत्री पांच राजिय नी चस्सों नेव विधान सभाव बाठकोनी मत गणत्री थशे तो 6,945 अमेद्वारों ना भावी नो आजे फैसलो पन थशे सवथी मोटो आजना देश चे सवथी मोटो राजिय उत्तरप्रदेश सवथी मोटो आजना देश अने एज प्रकार नी भव्य तैयारी पन न्यूज 18 नेटवर्क के करी चे हैदराबाद मा स्पेशल एक ड्रोट रूम तैयार करवा मा आवे हो चे जियांती तमाम परिणामों आपना सुधी पहुशे जे पर रुजान सामे आउशे त्यार बाद सचोट जे परिणाम आउशे ते अमें आपना सुधी पहुशाड़ी शूँ अमें बीची चैनल नी जैम उतावडे सीटो आगडवधारवाना चक्कर मा नहीं रहे अमें आपने आपीशों सचोट परिणाम जे अमारी पास से आउशे एवाश तूरत आपने मढशे रुजान मढशे ट्रैंस मा कौन आगड़ चे कौन पाचर चे ए आपने बताविश् होई के पची हैदराबाद मा होई अमारी तमाम टीम तैयार चे जे रिते गणत्री जेम बैलेक पेपर नी पहला गणत्री शारू थाशे अने त्यार बाद इवी एम खुल शे तेमा किटला मत कौनी तरफी जही रहाचे कौन आगड़ चाली रह चे कौन पाचर चाली रह च तमाम आखला अमे आपना सुधी पोहंचाड़ी शूँ बस हावे थूड़ा ज मिनिटू नी वार चे 7 ने 34 सनौा समय थाह उचे आठ वागे बराबर आठ वागे आठ वागे ती आगणत्री शारू करवा मा उचरे पांच राजय नी विधान सभा चूटणी परिणाम आज आवी रहा ची एक्जित पूल माँ जीरी ते सामे आवी होतूं। तो एक्जित पोल मा उपी माँ उप्रदेश मा फड़ी बीजेपी नी CG बनी रहे चैजित द्रश्य त्यारे मत्युरी आप जोई रहा चौं। तेहां अधिकारियों तेहरे जोहां मड़ी रहाँचे तेहां सुरक्षाना जवानों गन साथे उपस्ति छे कोई प्रम्ट्रकानिया निचिनिय अखट्ना न बने तेमाटे गन साथे ते जवानों उपस्ति छे तो एक्जेट पोल मा जिरी ते उत्तर प्रदेश माँ बीजेपी नी सरकार बनती नजरे पड़ी रही छे जे एक्जेट पोल जणावी रहा आता परन्तु खरेखर पड़ी नाम आजे आउशे जनता है कोना तरफी वोट अनाख्या चे ते आपने खबर पड़ी रहा चे एक्जेट पोल मा जेंज जुआ मड़ी रहा चे के पंजाब मा आम आदमी पार्टी मोटी पार्टी बनी शके चे गोवा मा गई टम्मा हार्या पची भाज़ा पे सरकार बनावी हती जी हां कॉंग्रेस पासे बधारे सीटों हती अने तेम छत्ता पन सरकार बीजेपी ये बनावी हती आ वकते कोकडु क्यांक गुचवाईलू नजरे पड़ी रहे हुचे बीजेपी कॉंग्रेस वचे टककर पन छे बीजी तरफ कोईनों साथ लिवा मा पन तैयारी बीज़ा पक्षनू साथ लिवानी तैयारी पन कॉंग्रेस ते त्यां बतावी चे कानके कॉंग्रेस इछी पुरूत लिये तेया, जो पुरूत रीम, कोन चली होग जो चैँ, पुरूत खर चली रही हूँचे। ते तमाम ए आकड़ा हैदराबाद मा तयार थाशे ने त्या थी आमें आपना सुधी पहुंचाड़ीशूं। परिंतु न्यूस 18 गुजराती ने जी अमारी आ ओफिस चे त्या कईरी ते तैयारी थाई रही चे त्या कईरी ते अमें आपना सुधी कांके सवथी मोटू जे राजिय चे ते उत्तर प्रदेश चे ते दिल्लीना दर्वाजा खोले चे तु दिल्लीना दर्वाजा कोना माट अपनी जीत को लेकर के भी आजवस्त हूं और मैं पार्टी की जीत को लेकर के भी आजवस्त हूं एक दो घंटे के अंदर स्तिद्या आपके सामने सपस्त हो जाएंगे लोग कॉंग्रेस को स्पस्ट बहुमत देने जा रहे हैं बहुत अच्छा बहुमत देने जा रहे हैं मारा सही होगी जणा अपने जणा आउशे मैजीक वाल काया प्रकानों मैजीक सर्शे आजे तमाम दिवस दर्म्यान अमें एपन बतावे शो परंदू सीधाज मारा सही होगी जणा पासे जीशो त्यारे जो बिल्कुल धनिवार संध्या न्यूज 18 हमेशा थी जारे जारे विधान सभा चूंटनी नीवाद होई त्यारे तमाम परिनामों जल्दी थी जल्दी सचोट रिते दर्शकों सुधी पहुंचे ते माटे हमेशा कटी बद रहुँ शे ते माटे हमेशा मैजीक वाल पर आ परन्तु आज ये तस्वीर है आपने मात्र जीरो जीरो देखाई रहुआ शे इतला माते कान के अजीब बेहजार 22 ना परिणामों जेम जेम आभवानों शरू था शे टेम तेम आकडा चेंज था शे परन्तु आपने जीए बेहजार सत्तर करफ तो बेहजार सत्तर ना अने तनो वोट्शेर है तो 22.27 टाका आब आकडा खुबश बहत्वना चे कारण कि आप जोई रहां चो तफावत बीजेपी तो बहुमाधी ना आखनाने प्रवटावी गई हती परन्तु त्यार बाद जे त्याना स्थानिक पक्षों छे टेके समाजवादी पार्टी आने अने बहुजन समाजवादी पार्टी त्यारे एस्प और बीएस्पी जमाँ एस्पी ने सुर्तालिस बैठों को मड़ी हती एवखते अखिलेश यादव सरकार हती अखिलेश यादव के जोई चूटणी मां कोई कचास नहती बाकी राखी प्रचार मां परन्तु जे प्रका प्रचार मां परन्तु बीजे पीजे चे त्यारे तो तमाम जे छे ते रेकोर्ट्स ब्रेक करने त्रंसो बाल बैचकोस साथे विजेता प्राप्त थाई हती हवे एक्जिट पोल ना आकड़ा जे सामें आवे चे ते ब्रहमाने आवखते पड़ भाज अपनी सरकार बनवा जे रही छे परन्तु वोट शेर घटी शके छे एकली उत्तर प्रदेश जे खुबच महत्वनु साबित था शे और तमाम आकड़ाओ जे ते आपने विस्तारती दर्शक को सुधी पहुंचारी श्यू संधिया जी बिल्कुल आज साथी जी आकड़ा नी वाद करवा मावे प्रदेश नहीं आपे ब़ाद करें तो उत्रप्रदेशन जी जैशू और अरेशिदा मेरट से हमारे सही होगी निकिल हमारे सा जूड़े हैं जे निकिल के सरा के यारी आट बजे से कौंटिंग शुरू होगी पहले बैलेट पेपर की काउंटिंग होगी उसके बाद कि देखे इंतजार की घड़िया लगवा खत्म हो चुकी है कुछ ही देर में काउंटिंग चुरू होने वाली है सबसे पहले बैलेट पेपर की काउंटिंग उसके बाद इवी एम से काउंटिंग होगी यहां मेरट में तीन विदान सभाओं की मदगर्णा मेरट के क्रिशी व सब्सक्राइब मौजूद हैं जहां पर सरदना सिवाल खास और मैं आपको अधादू हस्तनापुर की मदगर्णा उन्हें इसी तरीके से लोहिया नगर में मदगर्णा होगी जहां पर चार विदानसभाओं की मदगर्णा को रखा गया है जहां शहर केंट और किठोर और द दिखा सकता हूं कि इसी बेरिकेटिंग के कुछ ही दूरी पर मतगर्णा होनी है यहां पर सामने वाले हॉल ने और फिर शेस्तनापुर की मतगर्णा जिसमें मतगर्णा होगी और वही है समाम सेफिक मेजर्स का कि अगर कोई घरबड़ी होती है तो उसी बात को लेकर प्रशासन भी अलर्ट है लगातार किसान नेताव से बाची चल रही है और एसा ना हो इसको लेकर पूरा ध्यान रखा गया है वही में आपको उतादू कि आज उत्तवदेश की किस्मत का फैसला होगा पश्चिम उत्तवदेश उसमें एक एहन रोल निभाता है और मेरट की बात करें तो पश्चिम उत्तवदेश की राजनीत का गड़ मेरट को माना जाता है मेरट में अगर निए टिकजों की बात करें तो संघीच सोंगे प्रतिष्ठा यहां पर लगी है फूर मंत्रिंशाहिद मझूग का क्रियर दाउपर लगा हुआ है और यह भाजपा की प्रतिष्ठा का भी सवाल है क्यूंकि पिछले अगर 2017 की बात करें तो यहां पर साथ में से चे विधान साब आपर भाजपा का कबजा था अब वही इस्तिती रहेगी या फिर उन सीटों में कुछ फर्क हाएगा यह अब से कुछ ही देर बाद पता चल जाएगा जी बिल्कुल निखिल शुक्रिया आपका हमारे साथ है चुड़ने के लिए तो हमें आपने जणावी राज चे के ग्राउंड पर काया प्रकारनी परिस्तिती चे काउंटिंग माटे कैरी ते तैयारियों करवा मा आवी चे मेरट थिया आपे द्रश्र जोया अमारा सेवगिनी खिलपण अपनी साथे जोड़ाया हता उत्तर प्रदेश साथी आगत्या नू आ राज्य चे तैना परज सवनी नजर रहे ली चे एकला माटे पड़ा नजर रहे ली चे कांके बहजार चौविस लोग सभा एलेक्षन पहला सवथी मोटू आ एलेक्षन मानवामा आवी रेए जे तैना पर उत्तर प्रदेश नी चुटणी आने कैवाल चे के जो यूपी जीतिया त ती पर कौन शासन कर शे तो राजे माँ 25 दिवसमा थाईला साथ तबका माँ वोटिंग माँ जे मद्दान थायू अतु ते मद्दान कौना तरफी गयुँचे कौने किटला वोट मल्या चे कौने कई सीटो कौना तरफी जवा नी चे ते जो आनू रहे शे तो बीजे पी न सीटो जशे बैजार सत्ता ना परिणामों कहीं कलग हता कारण के बैजार सत्तर मां सपा कौंग्रेस मात्र चौपन सीट मड़ी ते पांच राजियों नी जना देश जनतानों आजे जना देश न्यूज 18 पर चुप्री ना सौथी जड़पी सचोट परिणाम आपने जोवा अमारा जे सयोगी जे तमाम रिपोर्टर्स नी टीम होई, न्यूज रूम नी टीम होई, तमाम जे विवस्था चे तिये अमे करे ली जे तो आसाथे जे आपने जना भी रहा चे के दरेग बैठक नूपने नाम सौथी पहला आपना सुधी पहुश चे जी हाँ, न्यूज 18 नेट प्रक नीटी में हादराबाद मा करी छे खास तयारी, खास अमेक रूम तयार करे ओचे, तमाम जे जे सिस्टम चे ए अमे तया मुखी छे, सिस्टम पर ए आँकड़ा आँचे, ग्राउन पर ती सिस्टम पर आँकड़ा आँचे, अरे ए सिस्टम ना आँकड़ा सिधा आज आपना टीवी स्क्रीन पर जवा मढशे कि कौन आगर चाली रहे हुचे, फ्रेंज कौन आतर फीज रहे हुचे, कौन पाजल चाली रहे हुचे, कौन जिति रहे हुचे सवती सचोट परिणाम आपने जवा मढशे न्यूज 18 पर जी हाँ दर एक जे पांच राज्यों जे पांच राज्यों दर एक बैठकनों परिणाम सुथी पहला आपना सुधी अमें पहुंचवा रिश्रूँ पांच राज्यों के परिणाम जो हैं वो अब से कुछ देर बाद आने शुरू हो जाएंगे साथ बज़ करके 46 मिनट होने जा रहे हैं और महज 13 से 14 मिनट का इंतजार और उसके बाद जो रिजल्ट है वो आने शुरू होंगे इस वक्त मैं खड़ा हूँ मैजिक वाल के पास ये मैजिक वाल क्यों है दरसल हम आपको वो समझाते हैं अब देखें इस वाल पे आता हूँ इस वक्त आप देख सकते हैं पांच राज्यों के परिणाम आने हैं लेकिन पूरे देश की निगाहें अगर किसी पटी की हैं तो वो उत्तर प्रदेश है कुल 403 विधान सबा सीट आप यहाँ देखें इस वक्त आपको पूरा ब्लैंक दिखरा होगा यहाँ पर अभी कोई परिणाम आये नहीं है क्योंकि हम आपको 2022 का परिणाम दिखाने वाले हैं यहाँ पर एक एक करके अपडेट्स आते चले जाएंगे लेकिन अब जरा साब पीछे चलते हैं और साल 2017 का परिणाम हम आपको बताते हैं कि साल 2017 का परिणाम कैसा रहा था आप यह देख सकते हैं उत्तर प्रदेश का यह मैप और पूरा भगवा रंग में रंगा उत्तर प्रदेश 312 विधान सभा सीट, 403 में से 312 विधान सभा सीट बीजेपी के खाते में गई थी और बीजेपी इस बार भी वही पहुँचने की उम्मीद लगाए बैठी है एग्जेक पोल कुछ ऐसे हैं जो 300 का अकड़ा पार करवा रहे हैं कुछ ऐसे हैं जो 220-25 के पास रोक रहे हैं लेकिन एग्जेक्ट है क्या, रिजल्ट वो कुछी देर में पता चलेगा इसके अलावा बीजेपी को टकर देने वाली समाजवादी पार्टी 47 सीटों पर रुक गई थी 2017 में यानि अखिलेश यादव को अपनी सत्तागवानी पड़ी थी बसपा की बात की जाए, इस बार मायवती बहुत ज्यादा साइलेंट है ज्यादा बोलती नजर नहीं आई है लेकिन क्या वो साइलेंटली कुछ कर जाएंगी इसका भी इंतजार है पूरे देश को कि आखिर बसपा है कहां, स्टेंड कहां कर रही है 2017 की अगर बात की जाए, तो वोट परसेंटेज को अगर आप देखें तो अखिलेश यादव यानि सपा की पार्टी से ज्यादा वोट बसपा को मिले थे लेकिन सीट में वो कनवर्ट नहीं हो पाए थे ये स्थिती है उत्तर प्रदेश की साल 2017 की क्या यही परिणाम रहेंगे या इसमें उतार चड़ा होगा इस बात का पूरे देश को इंतिजार है अब उत्तर प्रदेश के बाद दूसरा सबसे बड़ा राज्य जो है अभी जो चुना हो रहा है पाँच राज्यों में वो पंजाब है अगर हम पंजाब की बात करें तो पंजाब की सिती क्या कहती है अभी आप देखें ये 2022 की सिती है पूरा ब्लैंक पंजाब 117 विधान सभा सीट पंजाब के अब 2017 में क्या सिती रही थी 2017 में यहाँ पर कॉंग्रेस ने सरकार बनाई थी आप देखें तो 117 में से 77 सीटें कॉंग्रेस के खाते में आई थी और 38 फीसदी से ज्यादा वोट कॉंग्रेस को मिले थे आम आदमी पार्टी 20 सीटों पर रुख गई थी शिरो मनियकाली दल 15 और बीजेपी के खाते में 3 सीटे लेकिन अब इसमें चीजे बदल गई है यहाँ पर इस बार के एक्जेट पोल ये कह रहे हैं इंतजार और उसके बाद परिणाम जो हैं वो आने शुरू होंगे तो यह मैजिक वॉल है और इस मैजिक वॉल के जरिये ही मैं आपको एक-एक अपडेट पहुचाता रहूंगा फिलहाल मैजिक वॉल से इतना ही वापस लिए चलते हैं आपको स्टूडियो तो बस आवे गणत्री नो समयच बाखी रहोचे कांटिंग शरू थवाने पहला बैले पेपर नी गणत्री थशे त्यार बाद EVM खोलशे कौनाओ भावी आजे ओजवर चे ते पणचोवा मर्श अना समचोना अंतमा जोईए देशना मोटा शहरोंनू हाल नुट अपमान रिपोर्ट स्पॉंसर्ट बाई मैंगो एरकुलर इन गर्मियों में घर ले आए मैंगो एरकुलर वाली ठंडक